हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आपके लिए 300 Watt Amplifier बोर्ड की वायरिंग की वीडियो लेके आया था, लेकिन आज मैं वायरिंग करने वाला हूँ 600 Watt Amplifier बोर्ड की। ये एम वी कलेक्शन के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। इसे मैंने दो तीन दिन पहले मंगवाया है। Amplifier में चौदह मोसफेट लगे हुए हैं, सात एक तरफ को और सात दूसरी तरफ को। एक तरफ को आपको जो मोसफेट मिल जाएंगे 2SC5200 नंबर के, सभी तोशिबा कंपनी के ओरिजिनल मोसफेट हैं। और तरफ आपको तोशिबा कंपनी के ओरिजिनल उन्नीस तैंतालीस मोसफेट मिल जाएंगे। यहाँ भी सात और दूसरी तरफ भी सात, यानी कि चौदह मोसफेट आपको इस Amplifier में मिल जाते हैं। और हीट सिंक की क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है। और यहाँ पर इसके साथ अटैच करने के लिए हम पावर सप्लाई को भी इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इसके बिना ये नहीं चल पाएगा। ये एसी से डीसी बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये Transformer के साथ अटैच होता है। और हाँ, बहुत ही बहुत ही जो है खास बात है, आज हम वीडियो में पचास जीरो पचास टोरॉयडल Transformer का इस्तेमाल करेंगे। इसमें पंद्रह एम्पियर आउटपुट मिलता है। आपने देखा होगा, पहली जो जितनी भी मेरी Amplifier connection की वीडियो थी, सभी की सभी सत्ताईस जीरो सत्ताईस या बारह जीरो बारह या अट्ठारह जीरो अट्ठारह Transformer से मैं चलाता था। लेकिन ये हैवी वाट का है तो इसमें अच्छी परफॉर्मेंस के लिए पचास जीरो पचास Transformer का इस्तेमाल करूंगा। इस चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा, अगर आपको ये सब चीज़ें खरीदनी है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक दे दूंगा। और इस बोर्ड की भी एक ख़ास बात है, इस बोर्ड के बारे में आज नहीं बताऊंगा, कल परसों इसका वीडियो बना दूंगा। फिलहाल इसमें मैं इनपुट देने के लिए इसका इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि इसमें बेस टेबल सभी के सभी हैं। लेकिन इसमें एक ख़ास बात है, इसमें सब वूफर का भी दिया गया है। तो इसकी एक स्पेशल मैं वीडियो बनाऊंगा, उसका आप इंतज़ार कीजिए। फिलहाल मैं यहाँ पर आपको इसके कनेक्शन बता देता हूँ। तो Transformer के बारे में पहले बता दूँ आपको इसकी वायरिंग का, ठीक है। ये कॉपर में अवेलेबल है और आपको नॉन कॉपर भी मिल जाएगा, यानी कि आपको आ, आपको एल्यूमिनियम में भी मिल जाएगा। आप इसको ऑफलाइन order कर सकते हैं। बाकी सभी को आप फ्लिपकार्ट से order करेंगे तो आपको मिल जाएगा, लेकिन इसको आपको ऑफलाइन order करना पड़ेगा। तो लिंक, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी इसका जो इसको order करने के लिए फ़ोन नंबर आपको मैं दे दूँगा, वहाँ पर डायरेक्ट Call करके आप ऑर्डर दे सकते हैं। अलग अलग एम्पियर में मिल जाएगा आपको, पंद्रह, पच्चीस और इसमें जो है आपको पचपन जीरो पचपन लेना है, साठ जीरो साठ लेना है, फिर पचास जीरो पचास लेना है, अलग अलग हिसाब से आप ऑर्डर दे सकते हैं। बाकी आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको डिटेल से बता देता हूँ। और डीजे वालों के लिए खासकर ये सिस्टम यहाँ पर है। और ये देखिए, सबसे मोटे वायर जो दो यहाँ पर रेड कलर के हैं, ये हमारे दो सौ बीस वोल्ट इनपुट के लिए हैं ये वाले। और इसके जस्ट बगल में हमारे बारह वोल्ट के लिए हैं। यहाँ से हमारा बारह वोल्ट आउटपुट होगा। बारह वोल्ट, जैसे कि आप अगर बारह वोल्ट से कोई चीज़, जैसे कि आपका जो ये विजुअलाइजर लगता है लाइट वगैरह वाला, जो मैंने दो, दो तीन पहले वीडियो बनाया था ना, उसके लिए आप बारह वोल्ट यहाँ पर निकाल सकते हैं। एंड यहाँ पर बारह ज़ीरो बारह का भी इसमें दिया गया है। ये देखिए येलो और रेड रेड, ये बारह ज़ीरो बारह, इन इस बारह ज़ीरो बारह से हम इसको चलाएंगे, ठीक है। और ये रहा हमारा पचास ज़ीरो पचास का पंद्रह एम्पियर की वायर। इन तीनों में से हमारी पचास ज़ीरो पचास, नीली वाली जीरो है, बाकी ये पचास पचास की है। तो सबसे पहला जो कनेक्शन होता है हमारा ये वाला पचास जीरो पचास का जो कनेक्शन होगा इसके साथ में होगा। ये देखिए, अब ये देखिए, अब कनेक्शन हम स्टार्ट कर रहे हैं, आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर सीरियसली आप देखना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए ही देखिएगा। यहाँ पर देखिए, इसमें लिखा हुआ है Transformer, तो ये तीन वायर हमारी यहाँ से जुड़ जाएंगी और जुड़ेंगी सीरियल वाइज। ये देखिए, पचास की वायर यहाँ पे लगेगी और एक ये जो बीच में जीरो यहाँ पर है ये लगेगी इस जीरो से, देखिए, और ये लगेगी हमारी इधर से, जो इधर बीच की वायर है इधर बीच की वायर से ही लगेगी सिर्फ, ठीक है। और साइड की इधर उधर आप बदल सकते हैं, लेकिन बीच की वायर हमारी बीच से ही कनेक्ट होगी। इतना आप पहले हमेशा ही ध्यान रखिएगा। चलिए फिर इसमें टेपिंग कर लेता हूँ। एंड एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, इसमें यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए एसी लिखा हुआ ना, एसी एसी जीरो एसी, यहाँ पर बारह जीरो बारह देनी है, तो इसी में से हम देंगे। ये देखिए, ये तीन वायर है, ये जो बीच में जीरो है ना, यहाँ पर इधर की जो बीच की वायर है ये जीरो से कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है। ये तीन वायर यहाँ से हमारी कनेक्ट होंगी, जीरो वाली हमेशा बीच में ही रहेगी, ये पीली वाली बीच में। तो यहाँ पर एसी वाली इसको भी हम कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर इसके कनेक्शन हो चुके हैं। देखिए यहाँ पर हमने इसको कनेक्ट कर लिया Transformer के साथ, और यहाँ पर हमारी निकली, ये देखिए प्लस माइनस और बीच में ग्राउंड। और ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो लिखा हुआ है ना, सप्लाई लिखा हुआ है, यहीं पे कनेक्शन होना है, सप्लाई पे कनेक्शन होना है। और जो प्लस का है, जहाँ पर प्लस लिखा है ना, तो प्लस का आप यहाँ पर प्लस के ही साथ जोड़ेंगे, गलत कनेक्शन आपने नहीं करना है। और ग्राउंड का बीच में ग्राउंड के साथ एंड माइनस का माइनस के साथ। अगर आपने गलत कनेक्शन यहाँ पर कर लिए, समझ लीजिए आपका बोर्ड ख़राब हो सकता है, ठीक है। प्लस माइनस एंड ग्राउंड, ये देख के ही आप कनेक्शन यहाँ पर कनेक्शन यहाँ पर कीजिएगा। तो यहाँ से Transformer से इसमें देखिए, मैं आपको डाउन करके दिखाता हूँ, Transformer से इसमें आई और यहाँ से इसमें चली गई, तो यहाँ पर इसका कनेक्शन हो चुका है। अब बचा इसका कनेक्शन, तो Transformer से इसके लिए भी वायर आ चुकी है और इसके भी हमने यहाँ पर बारह जीरो बारह देके इसको भी कनेक्ट इसके साथ कर लिया है। तो दो कनेक्शन हमारे पावर के हो चुके हैं। अब सिग्नल का, अब यहाँ पर हम ब्लूटूथ से ब्लूटूथ से इसको सिग्नल देंगे। तो ब्लूटूथ से सिग्नल देने के लिए एक कनेक्टर यहाँ पर बनाया हुआ है और यहाँ पर लिखा है इनपुट, इनपुट दिया गया, यहाँ पर हम इनपुट दे देंगे। ये इनपुट हमने दे दिया है बस। अब यहाँ पर इसके भी कनेक्शन, और ब्लूटूथ को हम चालू करने के लिए जो ब्लूटूथ के लिए पाँच वोल्ट चाहिए वो यहीं से मिल जाएगा हमें। यहाँ पर पाँच वोल्ट लिखा हुआ है, इसके पीछे देखिए अठहत्तर जीरो पाँच एस एम डी वाली लगा के रखी हुई है, तो यहीं से हमें पाँच वोल्ट ब्लूटूथ के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ से हम ब्लूटूथ के कनेक्शन कर देते हैं। तो इसके कनेक्शन मैंने कर लिए हैं। इस ब्लूटूथ को पावर देने के लिए यहाँ से हमने ये देखिए पाँच वोल्ट का जो पॉइंट है ना यहाँ पर, तो ये पाँच वोल्ट है, इससे हमारे ब्लूटूथ को पावर चली जाएगी और Transformer से ये हमारी बारह जीरो बारह के लिए आ चुकी है। ये भी चल गया है और ये भी चल गया है। और यहाँ पर जो है ना ब्लूटूथ से जो हमारी ये वायर निकली इनपुट के लिए, मतलब यहाँ से जो सिग्नल आएगा इसके अंदर इनपुट होएगा और यहाँ से फिर इधर के इधर के कनेक्टर से हमारा मेन Amplifier पे जाएगा। तो मेन Amplifier पे यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है इस कॉर्नर पे, यहाँ पर हमारे एक कनेक्टर इस तरीके से लग जाएगा, इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा। और ये दो वायर जो हैं, ग्राउंड वाला ग्राउंड के साथ, और यहाँ पर देखिए Amplifier सिंगल चैनल पे है, तो वहाँ पर यहाँ से जो सिग्नल निकलेगा बूस्ट हो गए, तो ये देखिए ये ग्राउंड पे लग जाएगा और ये हमारा लेफ्ट या राइट किसी में भी जोड़ लीजिए अगर आप नॉर्मल साउंड चाहते हैं तो। अगर आप सब वूफर का पूरा जैसे ज़्यादा बेस चाह रहे हैं सब वूफर का, तो आप सबसे लास्ट वाले पॉइंट पे जोड़ लेंगे इसे। तो चलिए मैं इसको पहले ग्राउंड को ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। ये सबसे लास्ट वाला ग्राउंड का पॉइंट है, चलिए यहीं से हम जोड़ लेते हैं, यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेते हैं इसको। तो ग्राउंड वाला ग्राउंड के साथ यहाँ पर जुड़ गया है और ये वाला जो हमारा अभी हम नॉर्मल साउंड चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम लेफ्ट या राइट में किसी भी के साथ जोड़ लेंगे और लास्ट वाला सबवूफर है, फिर आपको सबवूफर में भी दिखा दूंगा, ठीक है। पहले इसको हम लेफ्ट या राइट किसी में भी जोड़ लेते हैं। तो चलिए मैं इसको जोड़ लेता हूँ लेफ्ट के साथ इस तरीके से। चलिए इस पॉइंट में जोड़ना है, तो चलिए यहीं से जोड़ लेते हैं हम, ताकि ये कहीं पर अटैच ना हो। बस ये जुड़ गया है। अब इसको हम ऑन करते हैं और आपको मैं, हाँ एक चीज़ है, अभी स्पीकर के भी हमारे कनेक्शन नहीं हुए, तो स्पीकर के भी कनेक्शन होने हैं। तो यहाँ पर देखिए स्पीकर के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ स्पीकर, स्पीकर आउट, तो स्पीकर के लिए भी यहाँ पर हम जोड़ लेते हैं आउटपुट के लिए। तो चलिए फिर सारे कनेक्शन हमारे हो चुके हैं। एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, अगर आप इसको Amplifier के अंदर कैबिनेट के अंदर फिट करते हैं तो आप इस पर फ़ैन ज़रूर लगाइए, क्योंकि यहाँ पर ये हीट सिंक हीट होती है। और हाँ एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा, इसका ही एक और अपडेट वर्जन आ चुका है जिसमें इसमें थर्मोस्टेट भी दिया गया है। इसकी बॉडी में थर्मोस्टेट दिखा है, ये जब ओवर हीट होता है तो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। ये वाला नहीं है बल्कि इसका एक अपडेट वर्जन है। जल्द ही इसका वीडियो आने वाला है, कमेंट में बता देना, मैं उसको परचेज करके उसका भी वीडियो बना दूंगा। दोस्तों यहाँ पर इतने कनेक्शन करने के बाद एक कनेक्शन और करना इसमें बाकी है। देखिए यहाँ पर इस कनेक्टर में हमें 12 वोल्ट देनी पड़ेगी, तब जाके ये ऑन होगा। सॉफ्ट स्टार्टर मॉड्यूल इसमें लगा हुआ है, इसकी वजह से ये जब तक इसमें 12 वोल्ट नहीं जाएगा तब तक ये ऑन नहीं होगा। तो इसी Transformer से हम अब 12 वोल्ट लेंगे और इसे हम देंगे। डायरेक्ट 12 वोल्ट जाएगी, इसमें रेक्टिफायर लगा हुआ है और बाकी कैपेसिटर्स वगैरह इसमें लगे हुए हैं। तो यहाँ पर आप घबराइए मत, डायरेक्ट इसको 12 वोल्ट दे दीजिएगा। यहाँ पर इस कनेक्टर को मैं लगाऊंगा और इसके बाद ये ऑन हो जाएगा कुछ देर में। देखिए देखिए ऑन हो चुका है और यहाँ पर रिले की कट्टी सी आवाज़ आ गई ऑन होने की। तो फाइनली ऑन हो चुका है। अब हम आपको चला के दिखाएंगे और ये लाल लाइट इसके प्रोटेक्शन की है। तो चलिए फिर एक प्यारा सा गाना आपको इसमें हम सुनाते हैं।
Brought into this place. You wanna love me?
दोस्तों आपको इस Amplifier का परफॉर्मेंस कैसा लगा ज़रूर बताना। यहाँ पे तो सिर्फ मैंने वॉल्यूम बहुत कम करी थी क्योंकि स्पीकर मेरे पास मात्र 10 इंची का ही है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये 10 इंची का स्पीकर है। इसके फूकने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर इसकी वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ाई नहीं थी, सिर्फ कम ही। अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल दे दी है, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और इसमें और भी, अ, जो नया मॉड्यूल आ रहा है उसका भी वीडियो मैं जल्दी से बना दूंगा। Thank you so much for watching this video.